नमस्कार आएए आज हम बताएंगे मेरा जहर्खन हमारा जहर्खन हमारा जहर्खन का बारे में बताएंगे ये जहर्खन एक राज्य होता है इसी में क्या-क्या सब इंपोर्टेंड चीजिस छुपा हुआ है रहस्य चुपा हुआ है ये हमारा जहर्खन का बारे में आज हम बाप करेंगे ये भारत बर्समी एक राच्य में गणित होता है ये जहर्खन इज़ेश्टेट इज़ेश्टेट इन इंडिया आज ये राज्य के बारे में हमारा जहर्खन राज्य के बारे में हम बहुत कुछ आपनों को बताएंगे जिसी राच्य ये पंदर्या नवेंबर तो इसकी स्पापना होई थैं यह बहुत सारी competitive examination में union public service commission में या ज्ञाडखंड public service commission में बहुत सारी तरा तरा का कोस्ची ने आता है जो वाकिये हम ज्ञाडखंड के बारे में जानते हुए भी अंजानोर के हम गलती कर बैठते हैं उसी ज्ञाडखंड राजची के बारे में हम बताएंगे जिसी ज्ञाडखंड के capital है capital है राजची जिसके उपराजच धानी है उपराजच धानी उपराजच धानी उपर कापिटल है आप लोग को कितनों को मालूम होगा नहीं होगा इसका है दूंका इसके उपराजच धानी जिसको हम कहते हैं इसको हम दूंका पूरते हैं यह राजच की टोटल डिस्ट्रेट है 24 नंबर्स मैं इसलिए आप लोग को बताता हूं यह हमारा जड़खन एक राज्य की बारे में जानकरी देना एक भारतिय नागरिक की प्रथम कर्तव होता है और हम पढ़े लिखे हैं तो हम इसके बारे में कैसे जिगर ना करें आए यहां का बिधान सवा जो होते हैं यहां जो आशेमली सीट होता है जिसी में एमेले लोग चुना जाता है और जो एमेले लोग मुख्य मंत्री को चुनते हैं वह एटेटेटो सीट से है मैं मोटा मोटी आप लोग को सब ये शी लिए बता रहा हूं किनके आपको जानकरी होना चाहिए और ये राच्चे से राच्चे सवा जो है राच्चे सवा का जो शिर्ष है वो आपको सिक्ष नमबर से शिर्ष है और आपको जो लोग सब का सीट होता है सांसद सीट जो होता है लोग सब का जो शिर्ष होता है वो चोवदा थो होता है देखिए एक राच्चे एक राच्चे जिसी राच्चे में येतनी सारी शिर्ष होती है जिसी में एक हाई कोट होता है ये राच्ची के ऊपर अबस्तीत है वह एक हाई कोट होता है वंहाई कोट ये रांची में कि रांची में कापिटल सीटी को ऊपर में ये तो आई आए अगर इस पर ज़ाखन का एरिया का वारे में हम पता लगाएंगे ये एरिया जो होता है आप लोगों को बहुत लोग को पता होगा कि नहीं होगा यह 79,716 किलोमेटर स्क्वेर में यह फला हुआ है बहुत लोग को यह मालूम नहीं होगा या अगर आप इसको अगर यह माइल्स में बताएंगे यह 30,779 माइल स्क्वेर में फेलाव यह जाडखन हमारा है यह हमारा सिमा रखा है यह हमको बताता है और दफसाता है आए मैं वो जाडखन का बारे में बता रहा हूं जिस जाडखन का रूप्रेक का अंदर में कोन-कोन अबस्तित है अगर आप नौर्थ को चालेंगे इसमें बिहार अबस्तित है हमारा चोत्तुर पार्शों में कोन-कोन है जानना बहुत जरूरी है अगर हम इस्त को चलेंगे हमको वेस्ट बंगल मिलेगा बंगल की सिमारेखा मिलेगा आए अगर हम साउथ को चला जाते हैं तो हम लोग को ओडिशा मिलेगा आए अगर हम वेस्ट को चला जाते हैं देन हमको च्छातिस गर्ष्ट मिलेगा अगर यह दोनों का कोनों को ले लेंगे यह नौर्थ इस्ट अगर कहलाएंगे इसमें हमको उत्तरप्रदस मिल जाता है यह एरिया जो होता है यह एरिया होता है 79,716 किलोविटर स्क्वेर या आपको हम बताएंगे 30,779 माइल स्क्वेर मैं इसलिया आप लोग को बता रहा हूं किल्के बहुत सारी हमारा जार्खण का वारा में जानकरी होना बहुत जैसे जार्खण में हम लोगों यहां पे राते हीं बसबास करते हैं यह जार्खण का पॉपुलेशन यह होता है यहां का पॉपुलेशन यह दो हो जार्खण की लगभग अरावड में बोल रहा हूं यह हम लोग का करीब करीब 64.06 क्रोर्स की आसपास में है लगभग लगभग अरावड यह टोटल भारत की पोपुलेशन में आगर देखें यह टूपॉइंट यह टूपॉइंट यह टूपॉइंट पॉइंट टूपॉटल पॉपॉपॉएशन न पिए exercise टूपॉपॉइंट पॉप कि रहे हूं किसे संध्याशन में जो चीज आ रहा है में वे द्वाद स sorting में नहीं हठ रहों मेरा ज्यान आथ के पास पहुंचना हमारा जणकरी होना बहुत जबली यह जो चोठा सा राज्य होने से भी यह गान्ट्रीबूशन जो जीडिपी में इसकी जीडिपी होता है यह ये 2019 में और 2020 में इसका GDP आपलों को पता होना चाहिए करिब करिब 3.8 लाग क्रोब्स था अगर ये GDP per person का GDP per person का बात करें GDP per person तब कतने आजाएगा ये लगभग लगभग आजाता है आपको 79,873 रूपिश एक आजनी की GDP में जो पाट आजाता है लगभग लगभग इतना आजाता है आए इसका जो लांग्वेज होता है जार्खन का जो लांग्वेज होता है ये लांग्वेज आपकी जो होता है ये राजवासा ही होता है हिंदी मैं इसका आलावा जो अडिशनल लांग्वेज होता हैं है आए ये वो अडिशनल लांग्वेज के बारे में भी में आपको कुछ अब्गत कराहूंगा कि वह ज्रूरी है आफaden का वारे में ज्रूरी है और में इस लिए बता रहा हूं ताकि कि आफलोगो किसी थे रेकर एक जोदर में पठना नहीं होना चाहिए सोचना में चाहिए आफ लोग को विदित भी होना चाहिए कि हमारा जडखन कितनी वहान है कितनी आदर्निय है क्या-क्या उसी में भरपूर रखा गया इसमें अडिशनल लंग्वेज भी जो यूज करते हैं यह अडिशनल लंग्वेज जो यूज करते हैं कि जार्खन में जो यूज होता है आडिशनल लंग्वेज यह पहले यूज होता है अंगी का आपको केत्रों के विदित होगा कि नहीं होगा अंगी का यह अंगी का यूज करते हैं बेंगली बेंगली अडिशनल लंग्वेज में यूज करते हैं भोजपुरी में विवार करते हैं भूमीज करके एक लंग्वेज है वो भी हम यूज करते हैं खड़िया करके लंग्वेज है उसको भी हम वेवार करते हैं खोरटा करके लंग्वेज है हम भी इसको यूज करते हैं यह सब अडिशनल लंग्वेज है हम लोगों यूज करते हैं एक कुम्डा मल्डी करके लंग्वेज है हम लोगों इसको भी अडिशनल लंग्वेज में वेवार करते हैं कुदू को करके अडिशनल लंग्वेज है वह हम भी इसको यूज करते हुँ माधा लिखर करके लंग्वेज है उसको हम भी वेवार करते हैं यह अडिशनल लंग्वेज इतना हम लोगों दो कि बेवार करते हैं नाक्पूर करके एक लांग्वेज है यहां पे बेवार होता है ओडिया करके लांग्वेज है यहां पे बेवार होता है अडिशनल लांग्वेज के रूप में सांतालिकर के लांग्वेज है इसमें बेवार होता है कि आये यहां पे उर्दुभी लोग बेवार करते हैं यह सारी चीजेस आडिशनल लांगवेज के दौर में हम ज़ाडखंड में जो ऑपिशल लांगवेज राजवासा को छोड़के यह यह भासा का भी हम लोगों बेवार करते हैं ज़ाडखंड स्टेट की जो ISO कोड होता है यह बहुत सारी एज्जामिनेशन में आता है बच्चे लोग लिखने के लिए हमारा भाई में जुबा जुबती लोग लिख नहीं पाते हैं आप लोगों ISO कोड जो है यह आई एन इंडिया जे एच नाम पे स्तापीत होता है हम ट्रांस्पोर्ट परिवान में जब कोई भी पंजी करन करते हैं ट्रांस्पोर्ट में रेजिस्टेशन जो होता है वो जे एच करके आपनों को जे के नहीं होता है जे एच करके यहां पे लिखा जाता है आईये इसका जो लिट्राशी रेट है जो साख्यरता यह लिट्राशी जो है जारखन की यह लगब लगब 66.4 1% की आसपास में यह अभी है इसकी मेल जो है मेल सम्था जो है यह लिट्राश में मेल जो है यह 76.84 आते हैं और फिमेले जो होते हैं यह थोड़ा पीछे हैं यह 55 पाइट यह 42 में पर्शंड में हम लोगों लेटरेश लेख में आते हैं और आप अगर हिशाब करेंगे और आप 4.06 क्रोट्स की जो टोटल आबादी है इसमें लिटरेशी 1.83 क्रोट्स की आसपास आपका लिटरेशी हम चाहे हो प्राइबर स्कूल हो या आपर स्कूल हो या प्रोफेश면ल में टेक्निकल लन टेकनिकल में हो तो हम यह अपको इसलहें बता रहें कि आप लोगों को भी जानकरी होना चाहिए यह जतनी लिटरेट हैं यह लिटरेट में जो निदीं में आते हैं इसमें मेल आते हैं करीट 1.08 क्रोर्स और फिमेल जो होते हैं यह लगवग लगवगर 0.75 क्रोर्स की यह संख्या आता है यह संख्या में अगर जानकरी लेना है तो यह आता है परसंटेंज में लेना है तो यह अगर ढ कि आगर निम्मरीकल प्रोके यह आगए मैं इसे लो पता रहा होनства शहवरा आप लोगों को आभरेज जो है यह आभरेज शेक्ष रेशियो आभरेज शेक्ष रेशियो जो होता है नाशनल लेबल में यह आप लोगों को केतनों की पता होगा नहीं होगा 940 फिमेल वर्षेद 1000 मेल यह है नाशनल का अगर जहां जहां जहर्खंड का बात होता है तो जहर्खंड में आता है 948 फिमेल मतलव 1000 मेल के इगनेश में 900 और चनिस फिमेल की यहाँ पे शेक्ष रेशियो है आई रे मैं यह डाटा आपलोगों को इशिले वता रहूं किनके आपलोगों को पता होना चाहिए कि हमारा जहर्खंड केतने पता है